Hello everyone, welcome to Topperlearners। आज हम लोग डिस्कस करेंगे एक इम्पोर्टेंट टॉपिक reflex action के बारे में कि reflex action क्या होता है। इससे पहले सिनेप्स के बारे में हमने डिस्कस किया है, आपने वो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में लिंक गिवन है, वहाँ से देखिए डिस्क्रिप्शन के थ्रू। reflex action देखिए होता क्या है कि डेली लाइफ में, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम कुछ चीज़ों को अचानक छू देते हैं जिससे हमारा हाथ या जो पार्ट्स उससे टच हुआ है वो मेरे चाहे बगैर वापस चला। जैसे कोई गर्म चीज़ को अचानक हम छू देते हैं तो तुरंत वापस चला आता है, क्विक रिस्पॉन्स होता है। उसी तरीके से जब कोई गोली हो या कोई आँख हाथ से हमारे आँख के सामने इस तरीके से करता है तो हमारा आँख खुद ब खुद झपक जाता है, पलक हमारा झपक जाता है। तो ये सारा एक्शन जो है, या कोई अगर गोली चलाए तो तुरंत ये हम, हम क्या करते हैं, अपना ना चाहे बगैर भी अपना सर हटा लेते हैं, या जिस पार्ट पे अटैक होने वाला है वो हट जाता है बहुत तेज़ी के साथ। या फिर आप एक और एग्जाम्पल ले सकते हैं कि अगर इंसेक्ट आ रहा है, आप बाइक वगैरह चला रहे हैं तो इंसेक्ट आ रहा है तो खुद ब खुद आपका आंख जो है वो बंद हो जाता है। तो ये सब जो एक्शन है ये स्टिमुलस का एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में जो चेंज है, यानी जिसको स्टिमुलस बोलते हैं, उसका क्विक रिस्पॉन्स है। इसी को हम क्या बोलते हैं, reflex action. ये इनवॉलेंट्री होता है, quick response to the stimulus या quick response, sudden response to the stimulus जो होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, reflex action बोलते हैं। अब सवाल उठता है कि रिफ्लेक्स आर्क क्या है। तो reflex action में जो पाथ कवर किया जाता है उसी को रिफ्लेक्स आर्क बोला जाता है। The path cover in reflex action, उसको हम क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्स आर्क बोलते हैं। ये इनवॉलेंट्री होता है reflex action, एक बात याद रखना है। और ये जो है ना आपका मैसेज जो वापस आता है, वो मैसेज वापस आता है आपका कहाँ से, स्पाइनल कॉर्ड से। किससे, स्पाइनल कॉर्ड। वैसे नॉर्मल जो मैसेज आता है हमारा इफेक्टर मैसेज, वो ब्रेन से आता है, लेकिन ये कहाँ से आता है, स्पाइनल कॉर्ड से। अब देखिए, the part travel by impulse during reflex action is called reflex arc, जो पार्ट ट्रेवल होता है। अब क्या होता है वो देख लेते हैं। स्टिमुलस हुआ, जैसे गर्म छुए हम, receptor of sense organ, skin touch, touch करेगा हमारा। उसके बाद एफरेंट सेंस और नर्व फाइबर, उसके बाद सी एन एस सेंट्रल यानी स्पाइनल कॉर्ड में आएगा, किसके, सेंसरी न्यूरॉन के थ्रू, और effector motor neuron nerve fibre motor neuron के थ्रू क्या करेगा, वो वापस आएगा कहाँ, मसल्स में या ग्लैंड्स में। जैसे टच किए हैं तो मसल्स में आएगा और मसल्स हमारा पीछे की तरफ आ जाएगा। तो ये जो पाथवे हुआ इसको हम बोलते हैं रिफ्लेक्स आर्क। अब इसका एग्जाम्पल समझते हैं। When you touch hot object you withdraw your hand from it immediately, तुरंत आप हटा लेते हैं। ये भी क्या है, reflex action में आता है। इसमें shivering when it is too cold और sweating when it is too hot. जब बहुत गर्मी होता है तो पसीना निकलता है और हम सिहरने लगते हैं, जब बहुत ठंडा होता है हू हू करने लगते हैं। तो इसमें क्या होता है, ग्लैंड्स हमारा जो स्वेट ग्लैंड्स है वो क्विक रिस्पॉन्स करता है। उसी तरीके से dilation of pupils of eye to look a dark and vice versa. जैसे हमारा प्यूपिल्स जो है, प्यूपिल्स जो रिस्पॉन्स करता है अंधेरे से उजाले में और उजाले से अंधेरे में आते हैं तो कुछ समय बाद हमें चीज़ को दिख, क्लियरली देख पाते हैं। तो ये जो रिस्पॉन्स है ये भी reflex action के अंदर आता है। उसका when you smell your favourite dish your mouth watered, जब आप फेवरेट डिश देखते हैं यानी या फिर कोई आपके सामने अचार का जो खट्टा होता है, नींबू का जिक्र कर देता है, इमली का जिक्र कर देता है, तो आप, आप, आपके मुंह से खुद ब खुद मुंह में पानी भर जाता है, जो सलाइवा सेक्रेशन होने लगता है, ये सब क्या है, reflex action में आता है। ठीक है, तो I hope clear हुआ होगा। बस आज इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे हम लोग।